अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना, हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, अमूल्य रतन।
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अरावली की ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं में स्थित है प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय, जिसे हम प्यार से मधुबन भी कहते हैं। मधुबन स्वयं परमपिता परमात्मा की दिव्य अवतरण भूमि, चरित्र भूमि व पवित्र भूमि है, जहां प्रतिवर्ष देश और विदेश से अनेकानेक लोग राजयोग सीखने व स्वयं को सशक्त बनाने आते हैं। इस भूमि पर निवास करने वाली विशेष आत्माओं की विशेषताओं को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। फिर सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
फिर सब आज हम बात करेंगे 9 फरवरी 1980 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है मधुबन निवासियों की विशेषता। परमात्मा कहते हैं कि मधुबन निवासियों की महिमा आज दिन तक भक्त भी गा रहे हैं और ब्राह्मण भी गाते हैं, क्योंकि जो मधुबन धरती की महिमा है तो धरती पर रहने वालों की महिमा स्वतः ही महान हो जाती है। तो सब भक्ति और ज्ञान के इस कनेक्शन को थोड़ा स्पष्ट करें।
वास्तव में भक्ति मार्ग के अंदर श्री कृष्ण को दिखाते हैं कि मधुबन में मुरली बजाते थे, उनको एक गौपाल के रूप में दिखाया है।
जी।
जब वो गाय चराने के लिए जाते थे तो मधुबन एक बहुत सुंदर स्थान बगीचा बना हुआ है मथुरा के पास, तो वहाँ पर उस बगीचे में वो गायों को ले जाते थे और वहाँ पर एक कदम का झाड़ है जहाँ पर बैठ के मुरली बजाते थे।
जी।
और मुरली बजते ही गायें तो उनके आगे आती ही थी, लेकिन कई ग्वाल बाल जो उनके साथी सहयोगी थे, गोप गोपियाँ, वो भी मुरली की धुन पर मस्त हो जाते थे, आकर के डांस करने लगते थे।
हम्म।
तो वो मधुबन श्री कृष्ण के कारण गाया हुआ है।
तो परमात्मा कहते हैं साकार में जब परमात्मा का दिव्य अवतरण होता है और वहाँ से जो उनका पार्ट चलता है जिस स्थान से, उस स्थान को कहते हैं मधुबन। मधुबन शब्द भी दो अर्थों से बना हुआ है, एक मधु, दूसरा वन। मधु मिठास की निशानी है और वन एक वैराग्य की निशानी है। जब ये दोनों बातों का बैलेंस होता है जीवन के अंदर कि मधुरता भी हो और वैराग्य भी हो, तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि मधुबन जो है, ये धरनी जहाँ पर परमात्मा का दिव्य कार्य चलता है, जहाँ पर उनके महावाक्य उच्चारण होते हैं जिसको मुरली कहते हैं, वो मधुबन भूमि और उसमें रहने वाली आत्माएं बहुत विशेष और महान हैं।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि बाप दादा की चरित्र भूमि कर्म भूमि होने के कारण जैसे स्थान का स्थिति पर प्रभाव पड़ता है, ऐसे स्वस्थिति में श्रेष्ठता लाने का व तीव्र पुरुषार्थी बनाने का स्थान होने के कारण भी मधुबन वालों को विशेष चांस है। मनसा को विश्व कल्याणकारी वृत्ति में शक्तिशाली बनने का अर्थात विश्व सेवा का मुख्य केंद्र मधुबन है।
परमात्मा का जिस स्थान से चरित्र हुआ, जिस स्थान पर उन्होंने श्रेष्ठ कर्म किए, तो उनकी ये चरित्र भूमि और कर्म भूमि है। और इस चरित्र भूमि कर्म भूमि पर जो भी आत्माएं आती हैं उनके अंदर वो प्रेरणाएं प्राप्त होती हैं जिससे वो तीव्र गति का पुरुषार्थ कर सकते हैं। तो जब हम उनकी सेवा करते हैं जो वहाँ निवास करने वाले हैं, तो उनके ऊपर उनका प्रभाव पड़ता है। जैसे परमात्मा का ये स्थान उनकी चरित्र भूमि और कर्म भूमि है, जिस स्थान पर स्वयं परमात्मा का दिव्य कर्तव्य चलता है उस स्थान का भी बहुत बड़ा महत्व होता है।
जी।
वहाँ पर रहने वाली आत्माओं का स्वतः पुरुषार्थ, सहज पुरुषार्थ हो जाता है, उनकी मनसा अपने आप स्वच्छ हो जाती, शक्तिशाली हो जाती। तो परमात्मा कहते हैं जो इस स्थान पर निवास करते हैं, सदा काल के लिए रहते हैं, उनकी मनसा कितनी शक्तिशाली होगी, क्योंकि यहाँ सदा ही परमात्मा के कार्य चल रहे हैं। तो यहाँ से रह करके इस स्थान से आप विश्व कल्याण की बेहद सेवा कर सकते हो। आपकी शुद्ध मनसा से विश्व परिवर्तन का महान कार्य हो सकता है। परमात्मा अपने साथ रहने वाले बच्चों की विशेषताएं और इस स्थान का महत्व बता रहे हैं।
जी।
इस स्थान पर रहने वाली आत्माएं कितनी श्रेष्ठ और महान हैं, क्योंकि उनको स्वतः पुरुषार्थ का अच्छा चांस मिलता है।
परमात्मा कहते हैं कि मधुबन में आए हुए मेहमानों की मनसा वाचा कर्मणा सेवा के साथ साथ रूहानी अव्यक्त वातावरण बनाने की सेवा का विशेष चांस है। मधुबन वालों को देख सर्व आत्माएं सहज फॉलो करना सीखती हैं।
क्योंकि जो भी आते हैं तो उनकी हर प्रकार की सेवा का चांस मधुबन वालों को मिलता है।
चाहे वो योग अभ्यास कराते हैं उनको, चाहे वाचा से कोई अपने अनुभव सुनाते हैं, उस स्थान की विशेषता सुनाते हैं, और जो आते हैं उनके हर प्रकार की साधन सुविधाओं का भी ध्यान रखते हैं। भोजन समय पर उनको मिले, आवास निवास की अच्छी व्यवस्था मिले, उनको हर प्रकार के साधन सुविधाएं उपलब्ध हों। तो मनसा वाचा कर्मणा तो उनकी सेवाएं करते ही हैं, लेकिन अगर उस भूमि पर रह करके अपनी अच्छी स्थिति बना करके रहते हैं तो उनका प्रभाव लोगों पर पड़ता है और वो यहाँ वालों को फॉलो करते हैं।
जी।
माना जो इस स्थान पर है वो समझते हैं कि भगवान के साथ, इतनी महान आत्माओं के साथ रहने वाली आत्माएं वो कितनी महान होंगी, इसलिए जो ये कर्म कर रहे हैं वही हमारे लिए प्रेरणा है, हमको यही फॉलो करना है।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है आपको देख करके सब लोग फॉलो कर रहे हैं, तो आप जो यहाँ निवास करते हो वो किस प्रकार से पुरुषार्थ करो, कितना अपने ऊपर अटेंशन रखो, क्योंकि सारा विश्व आपको देख रहा है, सबकी नज़रें आपके ऊपर हैं और आपको देख करके वो पुरुषार्थ करके आगे बढ़ रहे हैं।
जी, परमात्मा कहते हैं कि जैसे मधुबन बेहद का है, वैसे मधुबन निवासियों को भी बेहद सेवा का चांस है। अपने कर्म की प्रारब्ध के हिसाब से तो हर आत्मा को यथा कर्म तथा फल मिलता ही है, लेकिन जितनी भी आत्माएं आईं, उनकी सेवा हुई और तृप्त होकर के गईं, तो इतनी सब आत्माओं की संतुष्टता का शेयर मधुबन निवासी मेहमान निवाजी करने वालों का बन गया ना। घर बैठे अगर सेवा के शेयर्स जमा हो गए तो विशेषता हुई ना।
क्योंकि जो भी आत्माएं आती हैं, जब उनकी हम प्यार से सेवा करते हैं, हर प्रकार उनका ध्यान रखते हैं, तो वो जो संतुष्ट होती हैं, प्रसन्न होती हैं। एक है क्लासेज के द्वारा प्रसन्न होती हैं, उनको ज्ञान और योग की क्लासेज दी जाती हैं। दूसरा जो उनको सब प्रकार के साधन उपलब्ध कराए जाते हैं, समय पर भोजन है, समय पर चाय है, समय पर उनको हर इस चीज़ की सुविधाएं प्राप्त होती हैं। तो जो करने वाले हैं उनको दुआएं देते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये मधुबन बेहद का स्थान है, क्योंकि सबके लिए ये घर है। देश और विदेश के सब बच्चे इस स्थान पर आके रहते हैं। उनकी आप बच्चे अगर प्यार से सेवा करते हो और वो संतुष्ट हो करके जाते हैं, तो उनकी जो संतुष्टता की दुआएं हैं, शेयर्स हैं, वो आपके खाते में जमा हो जाते हैं। इसलिए बहुत बड़ा भाग्य है कि भगवान के घर में जो मेहमान आते हैं, उन मेहमानों की सेवा करने का आपको गोल्डन चांस मिलता है।
इसी तरह परमात्मा कहते हैं कि मधुबन वालों को प्रत्यक्ष फल मिलने में भी विशेषता है। भविष्य फल तो बन ही रहा है, मधुबन वालों को और भी विशेष लिफ्ट है। बाप दादा की पालना तो मिलती ही है, लेकिन साकार रूप में निमित्त बनी हुई श्रेष्ठ आत्माओं की भी पालना मिलती है। तो डबल पालना की लिफ्ट है और बना बनाया सब साधन प्राप्त होता है।
क्योंकि परमात्मा का गुप्त पाठ चलता है तो उनकी पालना तो बच्चों को मिलती ही है, लेकिन जो परमात्मा की राइट हैंड साथी हैं, दादियां हैं, उन दादियों की निमित्त आत्माओं की भी पालना मधुबन में रहने वालों को समय पर समय मिलती है। कोई भी कार्य होते, कोई भी सेवाएं होती है तो उनसे बात की जाती है, उनको हर प्रकार को की सुविधाएं दी जाती हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि डबल पालना में मिल रही है, ज्ञान योग की भी पालना मिल रही है। इसलिए बहुत बहुत महान भाग्यवान आत्माएं जो यहाँ रह रही हैं, जो सेवाओं के निमित्त बनती हैं, सारे विश्व की आत्माओं से उनका कनेक्शन हो जाता है और जिनकी सेवाएं करते हैं वो दिल से उनको दुआएं देते हैं। तो इसलिए बहुत बड़ा भाग्य है इस स्थान पर रहने का।
परमात्मा कहते हैं कि जैसे कर्मणा सेवा के लिए अथक सेवाधारी का सर्टिफिकेट देकर जाते हैं, ऐसे तीव्र पुरुषार्थी व निरंतर सहजयोगी की स्थिति का सर्टिफिकेट देते हैं। दोनों सर्टिफिकेट साथ साथ मिले तब कहेंगे यज्ञ की समाप्ति समीप है। तो सब इन दोनों सर्टिफिकेट को थोड़ा स्पष्ट करें, तीव्र पुरुषार्थी और निरंतर सहजयोगी।
वास्तव में एक परमात्मा कह रहे हैं कि कर्मणा सेवाओं में तो सब सर्टिफिकेट देते हैं, क्योंकि हर प्रकार का उनका हम ध्यान रखते हैं, जो यहाँ आते हैं उनका हर प्रकार से ध्यान रखा जाता है। साथ साथ आपको ये सर्टिफिकेट दें कि ये निरंतर योगी और तीव्र पुरुषार्थी हैं, इनका पुरुषार्थ बहुत अच्छा है, उनकी स्थिति बहुत अच्छी है। सेवाएं करते हुए अगर हम खुशनुमा रहते हैं, तृप्त रहते हैं, कोई से कोई लेने की रिटर्न की इच्छा नहीं रखते, क्योंकि आज दुनिया में अगर कोई कुछ सेवा करके देता है, कोई की सेवा मदद करता है, तो उसी समय उससे रिटर्न कुछ चाहता है।
हम्म।
यहाँ जो सेवा कर रहे हैं वो बहुत निस्वार्थ भाव से कर रहे हैं और बहुत अच्छी स्थिति में रह करके खुशी खुशी से उमंग उत्साह से करते हैं। तो परमात्मा कहता है केवल कर्मणा सेवा की छाप वो तो पड़ती ही है, लेकिन उसके साथ साथ अगर आपकी आंतरिक स्थिति अच्छी है, आप निरंतर योगी होकर के कर रहे हैं सेवा, आपके पुरुषार्थ की तीव्रता है। मान लो आज हम आने वालों को कहते हैं अमृत वेले का बहुत महत्व है, बताया जाता है चार बजे उनके लिए योग शुरू कराया जाता है। अगर वहाँ यहाँ रहने वाले हैं, सेवा करने वाले उस समय सोए रहे हैं, उस समय वो कार्य न करें, जो नियम बने हुए हैं, दिनचर्या बनी हुई है, अगर वो उसमें अलबेले हैं तो उसकी छाप नहीं पड़ती। केवल कर्मणा सेवा की महिमा होती है, लेकिन जो दिनचर्या बनी हुई है, अगर मधुबन में रहने वाले भी उसको यथार्थ पालन करते हैं तो उसका बहुत प्रभाव पड़ता है।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि त्याग वालों को भाग्य नेचुरल खुशी के रूप में और हल्केपन की अनुभूति के रूप में उसी समय ही प्राप्त होता रहता है।
इस निशानी से हर एक अपने रिजल्ट को चेक कर सकते हैं कि कितना समय त्याग और निष्काम भाव रहा, निमित्तपन का भाव रहा या बीच-बीच में और भी कोई भाव मिक्स हुआ। चेक कर आगे के लिए चेंज कर देना, यह है चढ़ती कला का विशेष पुरुषार्थ।
अब यहाँ पर जो त्याग की परिभाषा परमात्मा सुना रहे हैं, क्योंकि मधुबन में कई प्रकार के आने वालों को चांस दिए जाते हैं और उस समय जो सेवा पर रहते हैं उनका वो समय उनका त्याग होता है, माना वो उसका लाभ नहीं ले पाते हैं।
जी।
तो परमात्मा कह रहे हैं आपका त्याग में भाग्य है, क्योंकि आप उस समय सेवा में हैं। मान लो आज क्लास चल रहा है, आज कोई ऐसे उनके लिए प्रोग्राम चल रहा है, तो जो सेवाधारी हैं उनको कर्मणा सेवा करनी पड़ती है, उनके लिए भोजन तैयार करना है, उनके लिए सब सुविधाएं बनानी है, तो उनको त्याग करना पड़ता है। तो परमात्मा कहता है उस त्याग में खुशी है, हल्कापन है, तो समझो ये भाग्य हमारा बन रहा है। बहुत निष्काम भाव से हम सेवा कर रहे हैं, कोई हमारी कामना नहीं है कि हमने ये त्याग किया है तो इसके कारण हमको कुछ और प्राप्ति हो जाएगी।
हम्म।
तो परमात्मा कह रहे हैं जो इस स्थान पर सेवा आप कर रहे हो, जितना आप त्याग करते हो उसका भाग्य स्वतः प्राप्त होता है खुशी और हल्केपन के रूप में, और उसके आधार से बड़ों की दुआएं मिल जाती हैं, निमित्त आत्माएं बहुत स्नेह देती हैं।
जी।
तो ये जो प्राप्तियां हो रही हैं वो अविनाशी प्राप्तियां हैं।
जी।
इसके आधार से स्वतः और सहज योग लग जाता है। जो कर्मणा सेवाओं में अच्छी तरह से लगन से करते हैं, स्नेह से करते हैं, निष्काम भाव से करते हैं, उनकी स्थिति अच्छी होती, हल्के और खुशी में रहने के कारण उनका योग सहज हो जाता है, स्वतः हो जाता है, उनको योग लगाने की मेहनत नहीं करनी पड़ती।
जी। परमात्मा कहते हैं कि एक विशेष गुण सबको सदा और सहज धारण हो, जैसे कि मेरा निजी गुण है। जब वह निजी बन जाता है तो कोशिश नहीं करनी पड़ती है, नेचुरल जीवन ही वह बन जाता है। वह विशेष गुण है। एक दूसरे की कमजोरी न धारण करो न वर्णन करो, वर्णन होने से वह वातावरण फैलता है।
अब ये इस बात पर अगर संगठन में ध्यान रखते हैं, क्योंकि हर आत्मा विशेष आत्मा है, कोई ना कोई विशेषता लेकर के इस महान कार्य में मददगार बनी है, यहाँ रहने का उसको सौभाग्य प्राप्त हुआ है। अगर उसमें कोई कमियाँ हैं, कमजोरियाँ हैं और हम उनको देख रहे हैं तो उनसे हमारा संबंध बिगड़ जाता है, संबंध भी बिगड़ता है, स्नेह भी कम हो जाता है। इसलिए परमात्मा कहते हैं ये विशेष गुण अपने अंदर नेचुरल धारण करो कि मुझे किसी की कमियां कमजोरियां नहीं देखनी है, हैं सब में थोड़ी बहुत तो होंगी ही, मुझे उसको न देख करके उस आत्मा की विशेषता क्या है। अगर विशेषता देखेंगे तो उसके द्वारा हमारा स्नेह भी बना रहेगा और उसके द्वारा हम कई प्रकार की सेवाएं ले सकते हैं। तो परमात्मा ने ये बच्चों को जो भी साथ रहते हैं उनको विशेष पक्का कराया कि संगठन में भले वैरायटी होगी, कुछ न कुछ कोई के अंदर कमी कमजोरी होगी भी, आप उस पर नहीं ध्यान देना, उनकी विशेषताओं को देखो और हर एक की विशेषताएं अपनी अलग-अलग होंगी। सबके प्रति एक जैसी आशा नहीं रखो कि ये जैसा हम जैसा चाहते हैं इनको ऐसा करना चाहिए, कभी नहीं करेंगे, क्योंकि उनकी अपनी क्वालिटी है, उनकी अपने संस्कार और अपनी विशेषताएं हैं। आप उसको समझ करके उनको सेवा में लगाओ, बाकी उनकी कमी और कमजोरियों पर ध्यान नहीं दो,
परमात्मा कहते हैं कि अगर कोई सुनाए भी तो दूसरा शुभ भावना से उससे किनारा कर ले। यह नहीं कि इसने सुनाया, मैंने नहीं कहा, लेकिन सुना तो सही ना। जैसे कहने वाले का बनता है, सुनने वाले का भी बनता है। परसेंटेज में अंतर है लेकिन बनता तो है ना।
क्योंकि वातावरण बन जाता है। मान लो आज मुझे कोई कोई की कमी सुना रहा है कि फलाना व्यक्ति ये करता है, वो ऐसा है, ऐसा है, और उसमें हम हाँ में हाँ मिलाते, टेका देते हैं, तो वो बात वातावरण में फैल जाती है।
जी।
और वातावरण अगर बिगड़ गया, मानो किसी की कमजोरी वायुमंडल में फैल गई, तो लोगों के दृष्टिकोण में भारीपन आता है कि यहाँ भी ऐसे होता है, ये भी ऐसे करते।
जी।
तो परमात्मा कहता है उसका शेयर, उसका भी शेयर उल्टा, वो भी आपके खाते में जमा हो जाएगा।
हम्म।
इसलिए कभी भी कोई अगर आपको सुनाता है तो सुनी अनसुनी कर दो, आप उस पर ध्यान नहीं दो और ये नहीं कहो कि हाँ ये ठीक है, ये ऐसे करता है। अगर वर्णन कर दिया, अंदर ले लिया, ग्रहण कर लिया, तो उससे वायुमंडल खराब होगा। जैसे वो सुनाने वाले का पाप है, ऐसे सुनने वाले पर भी बोझ चढ़ जाता है।
परमात्मा कहते हैं कि व्यर्थ चिंतन या कमजोरी की बातें नहीं चलानी चाहिए। बीती हुई बात को भी रहमदिल बन समा दो। समाकर शुभ भावना से उस आत्मा के प्रति मनसा सेवा करते रहो। वैसे ये बहुत डिफिकल्ट बात है क्योंकि क...
ये डिफ़िकल्ट नहीं, बहुत इम्पॉर्टेंट बात है, बहुत ज़रूरी है।
जी।
क्योंकि कई बार होता है कि कोई की बात हमारे अंदर आ गई, हमको कोई ने सुना दिया, तो हमारा जो दृष्टिकोण है उसके प्रति ऐसा ही बन जाता है।
हाँ।
और सदा के लिए मान लो उसकी कोई कमी कमजोरी थी, उसने पुरुषार्थ करके अपने आप को चेंज कर लिया, अब हमारे अंदर वो बात बैठी हुई है, बीती हुई बातें, और उसी का ही हम चिंतन करें। जब वो सामने आता है तो हमारा दृष्टिकोण ऐसा ही हो जाता है, ये ऐसा था, इसने ऐसा किया, अब उसने तो अपने आप को चेंज कर लिया है। तो परमात्मा कहते हैं उसकी बीती बातों को ध्यान न दो, अगर आपको कोई बात उनकी पता भी है, कोई कमी कमजोरी का ज्ञान भी आपके पास है, तो अपनी शुभ भावना से मनसा का दान दो ताकि वो परिवर्तन हो जाए, उसको आपका ऐसा वाइब्रेशन मिले शुभ भावना का जो उसकी कमियां स्वतः समाप्त हो जाएं। तो ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम एक दूसरे की कमियों को देख करके उनके प्रति अपना दृष्टिकोण ऐसा बना लेते हैं। तो परमात्मा कहता है इसके बजाय बीती को बिंदी लगा दो और फिर से उसकी विशेषताओं को देखो, और अगर मान लो उसके अंदर फिर भी वो कमियां हैं तो आप शुभ चिंतक बन करके उसको शुभ भावना का दान दो।
परमात्मा कहते हैं कि जब पांच तत्वों के प्रति भी आपकी शुभ भावना है, ये तो फिर भी सहयोगी ब्राह्मण आत्माएं हैं। भले संस्कार के वश कोई उल्टा भी कहता, करता या सुनता है, लेकिन आप उस एक को परिवर्तन करो। एक से दो तक, दो से तीन तक, ऐसे व्यर्थ बातों की माला की दीपमाला न हो जाए, यह गुण धारण करो।
क्योंकि ये बातें वायुमंडल में बहुत फास्ट गति से फैलती हैं।
जी।
मान लो कोई ने मेरे को किसी की बात सुनाई, तो जब सुनाने वाले के अंदर हजम नहीं हुआ, किसी की देखी, उसको लगा कि मुझे इसको बतानी चाहिए, उसने मुझे बताई, और किस तरह से बताता है कि मैं आपको बताता हूँ, आप किसी को नहीं बताना।
जी।
जब आप वो सुनाने वाला अपने अंदर नहीं रख सका, हमारे तक आया, तो हम ज़रूर कोई ना कोई को उस बात का वर्णन करेंगे, बताएंगे।
जी।
और हम एक की सुन कर के दूसरे को सुना दिया, दूसरे ने तीसरे को सुना दिया, तीसरे ने चौथे को, तो एक जैसे माला बन गई दीपकों की, व्यर्थ बातों की माला बन गई। और जब लास्ट तक फिर उसके कान तक आती है तो एक छोटी सी बात उसके लिए बहुत पहाड़ बन जाती है, उसको उसे पार करना बहुत मेहनत लगती है।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहते हैं, एक कहावत है, कई बार जब इस बात की इंक्वायरी की जाती है तो कहते हैं खोदा पहाड़ निकली चूहिया वो भी मरी हुई।
हम्म। जी।
माना बात कुछ भी नहीं थी, बहुत छोटी चूहिया जितनी बात थी और भी ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन जब एक के बाद दूसरे के कान तक गई, तीसरे तक गई, तो वो उसमें कुछ न कुछ लगा करके अपनी बातें ऐड करके सुनाते सुनाते वो बहुत बड़ा रूप बन जाता है।
जी।
और जिसकी बात होती है जब वो सुनता है तो उसके लिए बहुत बड़ी बात लगती है, ये क्या हो गया, ऐसा मेरे लिए कैसे लोग सोच लिया, तो वो बेचारा एकदम निराश हो जाता है।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है ऐसी व्यर्थ बातों की माला नहीं बनाओ, इसको उसी समय सुनो ही नहीं, और सुनते हो तो उसी समय स्टॉप कर दो, मुझे नहीं सुनना है, सब ठीक है।
जी। परमात्मा कहते हैं कि किसी का सुनना सुनाना नहीं है, लेकिन समाना है। सहयोगी बन मनसा से या वाणी से उनको भी आगे बढ़ाना है। होता क्या है, एक का मित्र होता, उस एक का फिर दूसरा मित्र होता, दूसरे का फिर तीसरा होता। ऐसे व्यर्थ बातों की माला बड़ा रूप लेकर चारों ओर फैल जाती है, इसलिए इन बातों का अटेंशन।
क्योंकि संगठन में अगर इस बात का हम ध्यान नहीं रखते हैं, कोई की बात हम सुन लेते हैं, समझते हैं कि ऐसी है, और वो हम अपने तक सीमित नहीं रखते, अपने में समाते नहीं हैं, एक को सुनाते हैं, उसका दूसरा मित्र होता है उस तक सुनाता है, तो बात फैलते फैलते वातावरण को भारी बना देती है। और वो भारी वातावरण के अंदर कोई भी आत्मा आता है, आती है, उसको ऐसे लगता है कि जैसे यहाँ का वातावरण बहुत भारी भारी है। जब वो वातावरण में खुशी है, शांति है, योग के प्रकंपन है, तो आते ही उसको हल्कापन अनुभव होता है, क्योंकि वातावरण का प्रभाव बहुत जल्दी लोगों पर पड़ता है।
जी।
और वातावरण बनता है हमारी वृत्तियों से और हमारी वाचा से।
हम्म, हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है कोई भी बात व्यर्थ है, देखी सुनी, उसको संभालो, उसको कहीं भी वर्णन नहीं करो। वर्णन करोगे तो वायुमंडल बिगड़ जाएगा और उसका बोझ फिर आपके ऊपर चढ़ेगा।
जी।
क्योंकि इस वायुमंडल को जहाँ परमात्मा का दिव्य कर्तव्य चल रहा है, जहाँ उनकी चरित्र भूमि और कर्म भूमि है, उसको शक्तिशाली बनाने वाले कौन? जो इस स्थान पर निवास करते हैं, जो यहाँ रहते हैं।
जी।
कोई दीवालों को देखने के लिए लोग नहीं आते, लेकिन रहने वालों के वाइब्रेशन से जो वायुमंडल बना है, उस वायुमंडल को अनुभव करने और उससे अपने को परिवर्तन करने के लिए आते हैं।
जी। जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं जो इस स्थान पर रहते हैं वो बहुत भाग्यवान है, महान है। लेकिन महानता के साथ साथ ऐसी ऐसी छोटी जो भूलें होती हैं उन पर ध्यान दो, ताकि इस वायुमंडल में कोई भी आए उसको बड़े अच्छे अनुभव, परमात्मा के मिलन के अच्छे अनुभव हो सकें।
जी बिल्कुल भाई साहब, आज हमने बहुत ही गहराई से मधुबन भूमि और मधुबन में रहने वाले निवासियों की विशेषताओं को जाना और किन बातों का हमें ध्यान रखना है वह भी समझा। भाई साहब, स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि जो त्याग भाव, निष्काम भाव व निमित्त भाव से सेवा करते हैं, उन्हें सेवा का प्रत्यक्ष फल खुशी व हल्केपन की अनुभूति होती है। परमात्मा ने कहा कि हमें कभी भी किसी की कमजोरी को न धारण करना है और ना ही उसका वर्णन करना है, और संगठन में रहते हमें एक दूसरे की कमजोरियों को समाना है व एक दूसरे को सहयोग देकर उन्हें भी आगे बढ़ाना है। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratan at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाजत। ओम शांति।
मुख्य सार, धारणा के लिए विशेष गुण। एक दूसरे की कमजोरी न धारण करो न वर्णन करो। वर्णन होने से वातावरण भारी हो जाता है। अगर किसी ने सुनाया तो समाकर शुभ भावना रखो। त्याग और भाग्य। त्याग का भाग्य खुशी और हल्केपन की अनुभूति के रूप में उसी समय प्राप्त होता है। कितना समय निष्काम और निमित्तपन का भाव रहा, चेक करो। अथक सेवाधारी और निरंतर सहजयोगी का सर्टिफिकेट साथ साथ लो।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood studio से संपर्क करें।